हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट देखेंगे Example 11 क्या कह रहा है, ऑब्टेन द फैक्टर। फैक्टर निकालना है इसका भाई, आ जाओ। Z square minus four z minus twelve, फिर से वही चीज करेंगे, z का तो स्क्वायर हो रहा है लेकिन 12 के लिए कोई स्क्वायर नहीं मिल रहा। अब 12 में क्या लगा हुआ, माइनस लगा हुआ है। एक वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए और एक वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए, यही कंसेप्ट है मेरे पास, ठीक है भाई, होनी चाहिए, तो लगाओ। अपन एक काम करते हैं, प्लस यहाँ पर तो ले लेते हैं नेगेटिव का 6, है ना, और पॉजिटिव का 2। अब मैंने ये देखो, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव क्यों लिया, अभी आपको समझ में आ जाएगा। जो वैल्यू यहां लिए वही वैल्यू यहां लेनी पड़ेगी ब्रैकेट में, यानी माइनस सिक्स प्लस टू और बाहर जेड। अब आप इसको सॉल्व करो, देखो माइनस फोर आएगा, सिक्स में से टू गया तो फोर, और नेगेटिव का साइन आएगा क्योंकि बड़ी संख्या है ये। अगर ये माइनस का साइन मैं यहाँ लगा देता और यहाँ पॉजिटिव ले लेता तो यहाँ तो नेगेटिव हो जाता, लेकिन यहाँ फिर पॉजिटिव हो जाता। समझ में आ रहा है क्या कहना चाह रहा हूँ? तो बिगर वैल्यू पे माइनस लगाया ताकि ये वैल्यू आ जाए। अब आपको पता है x square plus a plus b x plus a multiply b का वैल्यू क्या होता है, एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी। अब आपके लिए x की जगह z है, a की जगह माइनस सिक्स है, फिर x की जगह z है और b की जगह इस बार 2 है। बताओ समझ में आया क्या? Complete example 11।